आज अपने इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों सारे गामा लिटल चैम्प के सैटरडे स्पेसल के दोरान में कुल छे परफॉर्मेंस हुए थे और इन सभी परफॉर्मेंस को देखने के बाद में इन कंटेस्टेंट को किस तरह का स्कोर मिला है कौन है इसमें टॉप पोजिशन में और किने मिला है सबसे कम स्कोर या सारा कुछ हम आज जानने वाले हैं दोस्तों तो आपको बता दू सारे गामा पा लिटल चैम्प का सैटरडे स्पेसल जो था दोस्तों वो सुरों का दरवार था जिसमें कि हमारे सभी बच्चों ने एक से बढ़कर एक जवर्दस परफॉर्मेंस करके दिखाए पूरे मंच को मानोई दरवार की तरह सजाया गया और उस दोरान में कुल 6 परफॉर्मेंस हमें देखने को मिले हैं तो बात कर लेते हैं सबसे पहले कंटेस्टंट की जो थे अतानू मिश्रा जिन्होंने की अपना बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा परफॉर्मेंस किया था पूछो ना कैसे मैंने रैन बिताई इस खूबसूरत से परफॉर्मेंस को करके दिखाया था और उन्हें 99 का स्कोर मिला था दोस्तों तो वहीं बात करें अपने दूसरे कंटेस्टंट की जो थी रफा यासमीन जिन्होंने की बहुत ही खूबसूरत और जवर्दस परफॉर्मेंस करके दिखाया था के सरा सरा जो की ला जवाव और आउस्टेंडिंग परफॉर्मेंस था दोस्तों जिसे सुनने के बाद मैंने हंडेट का सकोर मिला था तीसरे कंटेस्टंट की बाद करें तो वह थे अथर बक्षी जिन्होंने के अपने खूबसूरत और बहतरीन परफॉर्मेंस से हंडेट का सकोर पाया फिल्म महुआ का गाना उन्होंने परफॉर्म किया था दोस्तो दोनों ने किया था प्यार मगर यह बहुत ही प्यारा और खुबसूरा सा गाना था जिस पर कि उन्हें 100 की स्कोरिंग मिली थी अगले कंटेस्टन थे हर सिकंदर जिन्होंने की ला जवाब परफॉर्मेस करके वहां का समा ही बदल दिया था दोस्तो फिल्म दिल लगी का गाना उन्होंने परफॉर्म किया तुम्हें दिल लगी भुल जानी पड़ेगी इसे सुनने के बाद ने वहां पर मौझूद सभी लोगों ने इनकी जम की तारिफें की हैं और इन्हें भी 100 का स्कोर मिला था दोस्तो अगले कंटेस्टन थे पलाच्ची दिख्चित जिन्होंने की फिल्म कारवा का ला जवाब परफॉर्मेस किया पिया तू अब तो आजा इस गाने को ला जवाब तरीके से प्रेजेंट करने के बाद में हमारे सभी जजेज और जूरी मेंबर ने इनकी जम के तारिफें की हैं और 100 का स्कोर इन्हें भी मिला था दोस्तो छटे और आखरी कंटेस्टन जो थे दोस्तो वो थी हर मेहर कौर जिन्होंने की फिल्म 16 साल का है अपना दिल तो आवारा इस गाने के उपर में उन्होंने बहुत ही खूबसूरत से परफॉर्मेस करके दिखाया था जिस दौरान में की उन्होंने युकेलेली, काजू और इन सभी इंस्टूमेंट को बजा के परफॉर्म किया था जिसकी की संकर महादेवन जी ने जम के तारिफें की थी लेकिन स् प्रभाद जागरन जागरन